ह ko कस वेल्कम गाईस वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम है शाहिन नगर रोमान बही के पास यहाँ पर रोमान के पास अच्षा कलेक्षन है बाई के यह आई ये देखते हैं इसकी डीटेर बताइए ना इसकी डीटेर नहीं डीटेर देकि चाहर दाथ पर वच्छा है एक नमबर हतियार में हैं जी हतियार है आप अप स्थे अधियार में ब्रशना है और फुर्श्ति का एक नमबर चाहिए कुछ्टी में भी भीटरीन है और आप लोग सिंग वगर आभी देख सकते हैं कितना वेटेंगा इसका लाइव आएगा साथ साथ पई सट किलो आएगा सिच्टी से सिच्टी फई लाइव बेट आईगा आप इसका आस्किंग प्रैस सिसका ज्यादा निये देदी इंचालला 35,000 रुप में देदींगे वच्चे कि आप दोड़ा बुट नहीं के बरावर नहीं के बरावर थोड़ा बुट देखिए गाइज यह बोकुड है यह ब लाज wielu आक़ द ze नहीं किसी बाराइक कम हो जेंगा थोड़ा पूलकोत एक दम प्रैस बरापर ही आप आप लोगा आएए닥 के देख्णकर के ले सकते वीडियो में कले है शोटा बड़ा दिख रहा है। आप्छे आप देखकर लिजे जानवर भाई के पास अच्छा क्लेक्शन है लिए यह बरबरी है लिए यह चार दाथ पर यह को दो महने के ऊपर है अब भाई आप ये वी एक बरबरा है यह वह जो अब भी था बरबरे में उसका 7,000 आस्किंग प्रैज है और यह यह वखरी यह अजमेरा में है वही यह अजमेरा में जी कितने दाद पर रही है कमान हाइड वगयरा पूरा देख सकते कितनी हाइड होंगी इसकी एक अंदाज आपका 38-40 एंगी माशल अच्छी हाइड में है कलर भी आप लोग देख सकते अजमेरा में है कितना रख रहे हैं आप इसके आस्किंग प्राइस इसको दे दीगे आपके साथ हजार रुपे में देदा लिए इन्हें गाव है आप चेकर के लिजिए आप इसके ले सकते भाई के पास यह एक बीतल में बकरी है कितने दाथ पर है यह रोमान भई यह चार दाथ पर बकरी है खुले कान की है यह देख सकते हैं यह रख रहे हैं इसका आस्किंग प्राइस इसका आस्किंग प्राइस थोड़ा बहुत नेगेशेबल भी हो जाएंगा भाई के पास अच्छा कलेक्शन है आप लोग आईए आके देखके चेकर के ले सकते और वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करिए थैंक्स फ़र वाचिंग